हेलो दोस्तों दोस्तों यदि आप हरियाणा के लिए bc certificate 2022-23 के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप किस प्रकार से अप्लाई करेंगे मैं पूरी जानकारी आपको यहाँ पे देने वाला हूँ। दोस्तों मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, यहाँ पे bc certificate को आप अप्लाई करने के साथ ही साथ के साथ डाउनलोड कर सकते हैं। इस bc certificate के लिए आप हरियाणा में जितनी भी योजनाएं चलाई जा रही हैं, जितनी भी स्कीम्स हैं, उनमें सभी में आप बैकवर्ड क्लास के लिए जो bc certificate रहता है, आप इस सर्टिफिकेट को इस्तेमाल करेंगे तभी आप योजनाओं का लाभ ले पाएंगे। यदि आप यहाँ पे ओबीसी सर्टिफिकेट को लगा देते हैं, जैसे कि यहाँ पे सक्षम स्कीम है या अन्य जितनी भी योजनाएं हैं उसमें आप ओबीसी सर्टिफिकेट लगा देते हैं तो आपका जो स्कीम है वो रिजेक्ट हो जाएगा या फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको ये वाला सर्टिफिकेट यूज करना है जो bc certificate रहता है बीसीए के लिए और बीसीबी के लिए, तभी आपकी जो सक्षम योजना है उसमें आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो पाएगा। तो दोस्तों आप ध्यान से देख लेंगे किस प्रकार से आप अप्लाई करें। मैंने आपको खुशखबरी यहाँ पे दे दी है, जैसे ही आप इस सर्टिफिकेट को अप्लाई करेंगे साथ ही के साथ आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि किस प्रकार से आपकी वेरीफाइड जो कास्ट है वो रहेगी और आप इसको किस प्रकार से अप्लाई करेंगे, किस प्रकार से आप इसे डाउनलोड करेंगे। केवल आपको यहाँ पे 4 से 5 मिनट लगेंगे और जैसे ही आप यहाँ पे इसको अप्लाई करते हैं इसको डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू कर लेते हैं। ओपन करेंगे या मोबाइल से आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप मोबाइल से ब्राउजर ओपन करेंगे और साथ ही यदि आप डेस्कटॉप से या अपने लैपटॉप से अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको ब्राउजर ओपन करके यहाँ पे लिख देना है सरल हरियाणा और सबसे पहला जो लिंक आपके सामने यहाँ पे शो होगा यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने वेबसाइट खुल के आ जाएगी। यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे हमारे सामने जो वेबसाइट है वो खुल के आ चुकी है। यहाँ पे आप साइड में देख रहे हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे साइड में लिखा गया है अप्लाई फॉर सर्विसेज, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और जितनी भी सर्विसेज रहेंगी वो आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद व्यू ऑल अवेलेबल सर्विस पे आपको क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जितनी भी सर्विसेज रहेंगी सरल पे वो टोटली हरियाणा की यहाँ पे सर्टिफिकेट वगैरह से जुड़ी हुई वो टोटल सर्विस यहाँ पे खुल के आपके सामने आ जाएंगी। तो आपको यहाँ पे सर्च बार दिख रहा है तो आपको यहाँ सर्च बार में लिख देना है बैकवर्ड क्लास सर्टिफिकेट। तो चलिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। तो यहाँ पे आप जैसे ही बैकवर्ड सर्टिफिकेट लिख देते हैं तो यहाँ पे सबसे पहला जो सर्विस है, एक ही सर्विस हमारे सामने आई है, रेवेन्यू एंड डिजास्टर डिपार्टमेंट की बैकवर्ड क्लास सर्टिफिकेट, पिछड़ा वर्ग प्रमाण पत्र। तो ये सर्टिफिकेट मान्य होता है जब आप bc certificate के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या किसी स्कीम में कोई बीसी, बीसीए है या बीसीबी कास्ट से आप संबंध रखते हैं तो ये सर्टिफिकेट आपको लगाना होता है, तभी आप किसी योजना का लाभ जो है वो यहाँ पे ले सकते हैं। या फिर किसी भी स्कीम के अंतर्गत आप यहाँ पे की कोई फॉर्म भर रहे हैं तो ये वाला सर्टिफिकेट आपको अप्लाई करना है, तभी आप उस स्कीम के अंतर्गत रजिस्टर्ड हो पाते हैं। तो चलिए दोस्तों हम इसको अप्लाई करना सीख लेते हैं कि किस प्रकार से आपको ये अप्लाई करना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है।
तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के साथ ही आपके सामने पूरा फॉर्म जो है खुल के आ जाता है। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपनी जो है फैमिली आईडी डाल देनी है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपनी फैमिली आईडी डाल देता हूँ। तो यहाँ पे हमारे पास बॉक्स खुल के आ गया है। तो चलिए मैं यहाँ फैमिली आईडी डाल देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे हमने फैमिली आईडी डाल दी है और फैमिली आईडी डालने के बाद आपको click here fetch family data पे यहाँ पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे फैच फैमिली डाटा पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से मेंबर डिटेल सदस्य का विवरण आपके सामने खुल के आ जाएगा। आपको यहाँ पे उस मेंबर को चूज करना है जिस मेंबर के लिए आप इस सर्टिफिकेट को अप्लाई कर रहे हैं। तो चलिए हम इसको लिस्ट को खोल लेते हैं और यहाँ पे मेंबर को चूज कर लेते हैं। तो दोस्तों हमारे सामने नोटिफिकेशन आई है, क्या आप चयनित सदस्य के लिए इस सेवा का लाभ उठाना सुनिश्चित कर रहे हैं? तो दोस्तों यस आपको यहाँ पे क्लिक करना है, यानी कि ओके पे आपको क्लिक करना है और मेंबर को चूज कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने मेंबर को चूज कर लिया है। अब हम यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे जो इसके सामने बिल्कुल दिया गया है। यहाँ पे आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे हमने ओटीपी भेज दिया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो लास्ट डिजिट है हमारे मोबाइल नंबर के वो हमें दिखाई दे रहे हैं। तो कैंडिडेट का जो मोबाइल नंबर है उस पर जो फैमिली आईडी में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर रहेगा उससे ओटीपी लेकर हम यहाँ पे डाल देते हैं। इसी प्रकार से आपको जो ओटीपी है वो यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे click here to verify OTP यहाँ पे क्लिक करना है। जितनी भी डिटेल रहेगी इस कैंडिडेट की वो खुल के आपके सामने यहाँ पे आ जाएगी। तो चलिए हम देख लेते हैं, यहाँ पे इसको सत्यापित कर देते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो कैंडिडेट की डिटेल है हमारे सामने यहाँ पे खुल के आ गई है। यदि आपके पास यहाँ पे डिटेल में किसी प्रकार की कोई भी मिस्टेक आपको लगती है, यहाँ पे आप पिताजी का नाम उनके देख लेंगे और यहाँ पे माताजी का नाम ध्यान से देख लेंगे और पीछे जो हिंदी में नाम है वो भी देख लेंगे। उसके बाद यदि आपको यहाँ पे पिताजी के नाम या माताजी के नाम में किसी प्रकार का अंतर लगता है और यहाँ पे किसी प्रकार की कोई भी गलती उनके नाम में लगती है तो आप यहाँ पे जो परिवार पहचान पत्र पोर्टल है उस पर जाकर के सही करा सकते हैं। यहाँ पे लिखा भी गया है, यदि आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे लिखा गया है साफ साफ, किसी भी विवरण में परिवर्तन के लिए कृपया परिवार dot Haryana dot G O V in पर जाएं। तो यहाँ पे आप अपडेशन कर सकते हैं और जो भी यहाँ पे आपको किसी प्रकार की कोई मिस्टेक लगती है उसको आप सही करा लेंगे, यानी कि आप इसको बहुत ध्यान से यहाँ पे डिटेल को देख लेंगे कैंडिडेट की, उसके बाद ही यहाँ पे आप इसको अप्लाई करेंगे। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पे आगे इसका प्रोसेस देख लेते हैं। जितनी भी डिटेल रहेगी वो यहाँ पे आपकी परिवार पहचान पत्र के साथ में ऑटो फिल हो जाएगी। यहाँ पे कुछ ही जानकारी जो रहेगी 95% जो जानकारी है आपकी यहाँ पे ऑटो फिल होके आएगी। कुछ ही जानकारी जो 5% रहेगी वही आपको यहाँ पे फिल करनी है। जैसे कि यहाँ पे आप हस्बैंड नेम देख सकते हैं, यहाँ पे जो इनके हस्बैंड का नेम है यहाँ पे आ, केवल हिंदी में दिया गया है। यदि आप यहाँ पे इंग्लिश में देखना चाहें, यहाँ पे इंग्लिश में कोई नाम यहाँ पे नहीं दिया गया है, तो आप चाहें यहाँ अपने मैनुअली भी इसको डाल सकते हैं और ये कंपलसरी भी नहीं है। यहाँ पे देखिए स्टार मार्क नहीं है, अगर आप चाहें तो लिख सकते हैं, अदरवाइज आप इसे छोड़ भी सकते हैं। अब आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे इनका मोबाइल नंबर दिया गया है और उसके साथ यहाँ पे आप ईमेल आईडी जरूर डाल देंगे।
ईमेल आईडी डालने से आपको ये बेनिफिट मिलता है कि अगर गुम हो जाता है या सर्टिफिकेट आपका ऑनलाइन नहीं बन के आपका डाउनलोड हो पाता है तो आपकी ईमेल पे भी ये फॉरवर्ड कर दिया जाता है। तो यहाँ पे आप अपनी ईमेल आईडी जरूर डालें। उसके साथ यहाँ पे आप डेट ऑफ बर्थ वगैरह जो भी जानकारी है बहुत ध्यान से यहाँ पे देख लेंगे। यहाँ पे देखिए बॉर्न इन हरियाणा, तो यहाँ पे ये हरियाणा में इनका जन्म हुआ है तो यहाँ पे यस लिख के आया हुआ है और ये यहाँ पे हाईलाइट नहीं है, इस पे लॉक लगा हुआ है। और इस प्रकार से जो जानकारी है आपकी परिवार पहचान पत्र से ऑटो फिल हो जाएगी। आपको यहाँ पे कुछ भी ज़्यादा छेड़खानी नहीं करनी है। यहाँ पे आपको जो बेसिक डिटेल है यदि उसमें कुछ आपको नहीं मिलता है यहाँ पे तो बॉक्स को आप फिल कर देंगे और अपनी तरफ से उस जानकारी को डाल देंगे और जानकारी जो रहेगी वो सत्यापित और बिल्कुल सही होनी चाहिए। तो चलिए हम यहाँ पे जो जानकारी रह गई है उसको डाल देते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने जो जानकारी थी वो मैनुअली यहाँ पे फिल कर दी है। यहाँ पे इस प्रकार से इनके हस्बैंड का नेम और साथ में जो ईमेल आईडी थी वो यहाँ पे नहीं डली हुई थी, तो यहाँ पे हम डाल देते हैं। और उसके बाद यहाँ पे नीचे की तरफ जैसे ही आप आएंगे तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आपको ऑटो फिल होके आएगा और अर्बन यहाँ पे जैसे कि आप किस एरिया से हैं, आप अगर ग्रामीण इलाके से हैं तो यहाँ पे रूरल आएगा और यदि आप शहरी क्षेत्र से हैं तो आप यहाँ पे अर्बन लिखा हुआ ऑटो फिल होके ये आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे तहसील अपनी सिलेक्ट कर लेनी है खुद से, जो भी आपकी एरिया की तहसील रहेगी वो यहाँ पे आपको चूज करके डाल देनी है। उसके बाद आपको सिटी शहर जो आपका रहेगा, जब आप यहाँ पे तहसील अपनी चूज कर लेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे गांव शहर आपका आएगा। जब आप इसको सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे सिलेक्ट करके और चूज करके यहाँ पे आप डाल देंगे। उसके बाद आप नीचे की तरफ जाएंगे तो दोस्तों उसके बाद आप जैसे ही नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आप और डिटेल आपको डालने के लिए यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पे father income detail through family ID, तो यहाँ पे बोला जा रहा है इज योर फादर अलाइव, यानी कि आपके जो पिताजी हैं वो जीवित हैं या उनकी डेथ हो चुकी है। तो यहाँ पे आप उसी हिसाब से चूज करेंगे जो आपने फैमिली आईडी में वहाँ पे हुआ है। तो यहाँ पे जैसे कि जैसे कि इनके फादर अलाइव हैं तो मैं मैं यहाँ पे येस पे क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पे आप नीचे की तरफ आएंगे mother income detail through family ID, तो इज योर मदर अलाइव, तो इनकी माता जी जीवित हैं, तो यहाँ पे येस या नो आप अपने हिसाब से यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे मैंने शुरू में आपको एक चीज़ बताई थी, यहाँ पे आप देख लेंगे कास्ट कैटेगरी जाति वर्ग, तो यदि आपकी ये जाति जो है वेरीफाइड नहीं है पटवारी के द्वारा आपके परिवार पहचान पत्र में, तब आपको यहाँ पे परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों आपको ये वेरीफाई करा लेनी है, आपको परिवार पहचान पत्र पे जाकर के इसकी रिक्वेस्ट लगा देनी है। जब आप वहाँ पे कास्ट के लिए वेरीफाइड करवा लेंगे, यानी कि आप रिक्वेस्ट लगा देंगे, उसके बाद पटवारी जो है आपसे फ़ोन कॉल के माध्यम से आपकी जो कास्ट है वो वेरीफाई कर देता है, आप कौन सी कास्ट से बिलोंग करते हैं। उसके बाद यहाँ पे वेरीफाइड लिख के आ जाता है। तो इसमें 24 घंटे का समय रहता है, तो ये 24 घंटे के बाद अपडेट हो जाती है। तो यहाँ पे उसके बाद कास्ट नेम, जो कास्ट आपकी रहेगी वो यहाँ पे आपको चूज करनी है। देखिए मैं आपको यहाँ पे करके दिखा देता हूँ किस प्रकार से आप इसे करेंगे।
तो दोस्तों अब हम आ गए हैं option father income details through family ID. यदि आप यहाँ पे is your father alive yes करते हैं तो यहाँ पे देखिए मैं यस करके दिखाता हूँ। एंटर फादर फैमिली आईडी आपको यहाँ पे डाल देनी है। तो चलिए मैं यहाँ पे इनके फादर की जो फैमिली आईडी है वो यहाँ पे डाल देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने यहाँ पे जो फादर है उसको अलाइव कर दिया है, यानी कि यस कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे जो फादर की इनके फैमिली आईडी है, ये शादीशुदा है, तो उसके बाद इनके फादर की जो फैमिली है वो यहाँ पे हमने डाल दी है। आईडी डालने के बाद उसके बाद आपको फैच फैमिली डाटा, यहाँ पे जो आपकी फैमिली आईडी है उसके बाद यहाँ पे आपके सामने अदर जो ऑप्शन है वो खुल जाएगा आपकी फैमिली आईडी फैच करने के लिए। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो ओटीपी जो है इनकी फैमिली आईडी में जो मोबाइल नंबर रहेगा इनके फादर की में, तो वहाँ पे ओटीपी जाएगा। तो यहाँ जैसे ही आप सेंड ओटीपी करेंगे तो ओटीपी इस फैमिली आईडी के मेंबर पे चला जाएगा जिसका मोबाइल नंबर यहाँ पे अपडेट है। तो आपको ध्यान रखना है उस मेंबर से पहले फ़ोन पे बात करके रखनी है कि आपके पास यहाँ पे ओटीपी आएगा, तो ओटीपी आपको वेरीफाई करने के लिए उनसे ले लेना है। तो चलिए अब हम यहाँ पे जो ओटीपी है मेंबर सेलेक्ट करेंगे और मेंबर सेलेक्ट करके जो इनके पिताजी हैं यहाँ पे देखिए सिलेक्ट फादर मेंबर आईडी, तो यहाँ पे मैं जो मेंबर है उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके मोबाइल नंबर पे ओटीपी भेज देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे डालते हैं और सत्यापित कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमने मेंबर सेलेक्ट कर लिया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने मेंबर सेलेक्ट किया है और फादर नेम जो है वो मैच हो चुका है, क्योंकि जो परिवार पहचान पत्र है उसके अनुसार जो इनकी फैमिली आईडी है उनमें इनके पिताजी का नाम जो है वो मैच हो चुका है। तो यहाँ पे फादर नेम मैच्ड तो इस प्रकार से हमारे सामने लिख के आ गया है। यदि यहाँ पे फादर नेम में किसी प्रकार की आपकी मिस्टेक है तो इस प्रकार से ये मैच नहीं होगा। जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया, आपको पूरी जानकारी बहुत ध्यान से यहाँ पे देख लेनी है। उसके बाद यहाँ पे ओटीपी जो है इनके नंबर पे जा चुका है, तो मैंने ये ओटीपी जो है यहाँ पे डाल दिया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ओटीपी डाल दिया है और ओटीपी डालने के बाद क्लिक here verify OTP हम यहाँ पे कर देते हैं। तो जैसे ही हम यहाँ पे click here to verify OTP करेंगे तो हमारा जो ओटीपी है वो वेरीफाइड हो चुका है। तो यहाँ पे जो इनकम है इनकी वो भी यहाँ पे लिख के आ चुकी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे इनकम आई हुई है। जितनी इनकी इनकम डली हुई होगी तो यहाँ पे आ जाएगी। उसके बाद आपको नीचे की तरफ आना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं mother income detail through family ID, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे कि आपने इनके पिताजी के जो फैमिली आईडी है वो डाली है और अलाइव और नॉट अलाइव यहाँ पे जिस प्रकार से रहेगी उसी प्रकार से यहाँ पे ऑप्शन भी चेंज हो जाते हैं। देखिए यहाँ पे यदि हम नो करते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारी डिटेल यहाँ पे डालनी होती है। डेट ऑफ डेथ और date of insurance of certificate, यदि इनका जो सर्टिफिकेट है वो डेथ सर्टिफिकेट अप्लाई हुआ है तो यहाँ पे आप उसको डेट उसकी डालनी होगी और डेट ऑफ डेथ कौन सी डेट को उनकी डेथ हुई है ये भी यहाँ पे डालना होगा। नेम, नेम ऑफ डिसीज यानी कि किस प्रकार से उनकी मृत्यु हुई है, certificate number, state of insurance of the certificate किस स्टेट के द्वारा वो जारी किया गया है। इस प्रकार से बहुत सारी डिटेल आपको यहाँ पे पिताजी और माताजी दोनों में डालनी होगी। तो यहाँ पे अगर माताजी जीवित हैं तो यहाँ पे यस करेंगे और एंटर जो मदर फैमिली आईडी है वो यहाँ पे आपको डाल देनी है, जिस प्रकार से हमने ऊपर की तरफ डाली थी। और सेम यहाँ पे देखिए click here to fetch family data पे आपको क्लिक करना है और ओटीपी इनके नंबर पे जाएगा, वो ओटीपी आपको वेरीफाई कर देना है। तो दोस्तों हमने यहाँ पे फैच फैमिली डाटा कर दिया है। उसके बाद हम मेंबर को चूज कर लेते हैं। मेंबर को चूज करने के बाद यहाँ पे हम ओटीपी सेंड करेंगे और ओटीपी वेरीफाई कर देंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेंबर है यहाँ पे मैच हो चुका है। इनका नाम बिल्कुल सही होना चाहिए, मैंने पहले से शुरू से आपको कहते आ रहा हूँ, नाम बिल्कुल सही होना चाहिए, तभी यहाँ पे आपका जो है वो मैच हो पाएगा। उसके बाद आपको सेंड ओटीपी यहाँ पे कर देना है। तो हम यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो जो ओटीपी है इनके नंबर पे जा चुका है। तो चलिए हम यहाँ पे ओटीपी डाल देते हैं। तो दोस्तों हमने ओटीपी यहाँ पे डाल दिया है। उसके बाद हम click here to verify OTP कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे वेरीफाइड जीरो आ चुका है, इनकी जो इनकम है यहाँ पे जीरो डली हुई है। तो चलिए दोस्तों अब हम नीचे की तरफ यहाँ पे आ जाते हैं। अब नीचे की तरफ आने के बाद यहाँ पे आप कास्ट कैटेगरी देख सकते हैं, यहाँ पे बैकवर्ड क्लास लिखा गया है। उसके बाद आपको यहाँ पे प्लीज सेलेक्ट, जिस कास्ट से ये बिलोंग करते हैं वो कास्ट आपको यहाँ पे डाल देनी है। तो चलिए हम यहाँ पे जो कास्ट है इनकी वो डाल देते हैं। तो जैसे ही आप यहाँ पे कास्ट डालेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे purpose for which BC certificate is required, तो यहाँ आप किस पर्पज के लिए इसको अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पे आपको पर्पज डालना है। यहाँ पे आप जैसे ही इसको ओपन करेंगे ऑप्शन को तो यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन खुल जाते हैं, for election purpose, for other purpose. तो यदि आप इलेक्शन में यूज होने के लिए आप इसको अप्लाई कर रहे हैं तो आपको इलेक्शन पर्पज लिखना है। यदि आप अदर पर्पज अपनी किसी स्कूल के लिए या किसी और फॉर्म वगैरह फिल करने के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे आप अदर पर्पज कर देंगे। Do you agree with above caste, हाँ, क्या आप ऊपर दी गई कास्ट से सहमत हैं, तो आपको येस या नो यहाँ पे कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे सहमत हैं, फिर भी आप यहाँ पे ध्यान से देख लेंगे और अपनी जो आपकी कास्ट है वो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करनी है। जैसे कि मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया है, तो आप यहाँ पे इस प्रकार से अपनी जो कास्ट है वो सिलेक्ट कर लेंगे। तो उसके बाद आपको यहाँ पे येस करना है और येस करने के बाद एप्लीकेंट कैटेगरी आवेदक श्रेणी नॉन गवर्नमेंट, तो यहाँ पे यदि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो यहाँ पे आपका गवर्नमेंट आ जाएगा, अदरवाइज आप यहाँ पे नॉन गवर्नमेंट है यानी कि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है तो यहाँ पे नॉन गवर्नमेंट आ जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पे आपकी जो डिटेल है वो खुल के आ जाएगी। तो चलिए अब हम इसको सबमिट कर देते हैं। तो चलिए हम इसको नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं। अब नीचे की तरफ यहाँ पे डिक्लेरेशन वगैरह दिए गए हैं, आप इनको अगर पढ़ना चाहें तो यहाँ पे पढ़ सकते हैं, अदरवाइज आप नीचे की तरफ जाएंगे और यहाँ पे इसको एक्सेप्ट कर देंगे। जब आप इसको एक्सेप्ट कर लेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे की तरफ जो कैप्चा कोड दिया गया है ये यहाँ पे डाल देना है।
five three two seven three four. तो इस प्रकार से आप यहाँ पे डाल देंगे और यहाँ पे डालने के बाद आप नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ पे सबमिट दिया गया है। यदि आप चाहें तो यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं, आप ड्राफ्ट चाहें तो ड्राफ्ट कर सकते हैं। यदि आप ड्राफ्ट करेंगे तो आप इसको चेक कर पाएंगे और चेंज कर पाएंगे। अभी हम यहाँ पे सबमिट करेंगे, तो चलिए हम सबमिट कर देते हैं। तो यहाँ प्रोसेसिंग होने में थोड़ा समय लग सकता है, आपको वेट कर लेना है जब तक ये प्रोसेसिंग कंप्लीट होती है। तो हमारी प्रोसेसिंग हो चुकी है, देखते हैं अभी हम फॉर्म को चेक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे इस प्रकार से जो फॉर्म है आपके सामने एक बार खुल के आ जाएगा। आपको यहाँ पे डिटेल बहुत ध्यान से अपनी चेक कर लेनी है। यदि यहाँ पे किसी प्रकार की आपको कोई गलती लगती है तो आप यहाँ पे सुधार कर पाएंगे। तो सबमिट करने से पहले आप बहुत ध्यान से इस डिटेल को जरूर चेक कर लें। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अपने पिताजी, माताजी, अपना एड्रेस और अदर जितनी भी डिटेल है, मोबाइल नंबर वगैरह जितनी भी जानकारी है आपको ध्यान से देख लेनी है। यदि यहाँ पे आपको किसी प्रकार की कोई भी गलती लगती है या कोई भी यहाँ पे आपको सुधार करना है तो आप परिवार पहचान पत्र पे उसको सुधार करके उसके बाद भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम इसको सबमिट कर देते हैं। तो चलिए दोस्तों हम नीचे की तरफ इसको स्क्रॉल कर देते हैं और स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपने ये जो सहमति इनको दे दी है। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे apply to the office, office district coordinator. तो यहाँ पे जो अथॉरिटी है अब एडीसी के माध्यम से जो आपको तुरंत ही सर्टिफिकेट अप्लाई हो जाता है और आप इसको तुरंत ही डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें ड्राफ्ट नंबर मिल जा चुका है, तो आप इस ड्राफ्ट नंबर को नोट कर लेंगे और यहाँ पे आपको मेक पेमेंट कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे यदि किसी प्रकार की आपको बदलाव करना है, बीच में एडिट भी दिया गया है, यदि आपको यहाँ पे कोई मिस्टेक लगती है तो आप इसको एडिट भी कर सकते हैं। तो चलिए तो चलिए हम इसको मेक पेमेंट पे क्लिक कर देते हैं। जो आम सिटीजन है उनको यहाँ पे ज़रूरत नहीं है पेमेंट करने की, वो सीधे ही यहाँ से जो अपना रेफरेंस नंबर है वो डाउनलोड कर लेंगे। जो CSC होल्डर रहेंगे वो यहाँ से अपनी पेमेंट जो है वो तीस रुपये की कटवा देंगे। तो चलिए मैं यहाँ मेक पेमेंट कर देता हूँ और एक्नॉलेजमेंट आपको दिखा देता हूँ कि किस प्रकार से आपको एक्नॉलेजमेंट नंबर लेना है और साथ में आप किस प्रकार से इसे डाउनलोड करेंगे। तो चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पे पेमेंट कर देते हैं। हमारे पास जो पेमेंट का पेज है यहाँ पे ओपन हो गया है। तो हम यहाँ पे पासवर्ड वगैरह डाल दिया है और यहाँ पे हम पे पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे पेमेंट कट करा देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो पेमेंट है हमारी कट हो चुकी है। डेडिकेट होके हम वापस उसी पेज पे आ जाते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं एक्नॉलेजमेंट नंबर हमें मिल जा चुका है और यहाँ पे हमारे पास एक्नॉलेजमेंट स्लिप जो है वो निकल के आ गई है। आप इसको डाउनलोड करना चाहिए तो डाउनलोड कर सकते हैं, अदरवाइज आप सीधे ही सर्टिफिकेट को कैसे डाउनलोड करेंगे वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। यहाँ पे आप जब व्यू स्टेटस ऑफ एप्लीकेशंस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन खुल जाएंगे। ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस, यदि आप स्टेटस देखना चाहें तो यहाँ पे आपका जो सरल आईडी दी गई है उससे आप स्टेटस को चेक कर सकते हैं। और यदि आप व्यू इनकम्प्लीट एप्लीकेशन, यदि बीच में से आपकी कोई एप्लीकेशन बंद हो जाती है तो यहाँ से आप चेक कर पाते हैं। रीवैलिडेट पेमेंट, तो यदि आपकी पेमेंट नहीं कट हुई है, ये केवल CSC वालों के लिए है जिनकी पेमेंट कट नहीं हो पाती है, तो यहाँ से आप दोबारा से उसको कर सकते हैं। व्यू सबमिटेड एप्लीकेशन, जैसे कि हमने सबमिट एप्लीकेशन की है तो हम इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा पिछड़े वर्ग का जो प्रमाण पत्र है या बैकवर्ड क्लास का जो सर्टिफिकेट है वो यहाँ पे डिलीवर हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ से आप जैसे ही क्लिक करेंगे और इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ किस प्रकार से आप इसे डाउनलोड करेंगे। यदि दोस्तों आपको ये नहीं मिलता है या यहाँ पे आपके सामने इस प्रकार से अंडर प्रोसेस लिख के आता है तो आपकी अपनी ईमेल चेक कर लेनी है, जो ईमेल आईडी आप वहाँ पे डालेंगे। और यदि ईमेल पे भी आपको ये नहीं मिलता है फिर भी अंडर प्रोसेस आपके सामने आता रहता है तो आपको एक से दो घंटे के लिए वेट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको डाउनलोड दिखा देता हूँ और साथ ही आपको यहाँ पे डेट भी यहाँ पे सिलेक्ट करनी है। जब आप इसको सर्च करें, यदि आप उसी डेट को सर्च कर रहे हैं उससे एक दिन पहले की डेट आप यहाँ पे डालेंगे और लास्ट डेट जिस दिन आप सर्च कर रहे हैं वो डेट आपको यहाँ पे फिल कर देनी है। उसके बाद आपको गेट डाटा पे यहाँ पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं इसको डाउनलोड करके आपको दिखा देता हूँ। डिलीवर पे क्लिक करेंगे तो डिलीवर पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से ब्लैंक पेज खुल के आएगा। आपको वेट करना है, जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है। थोड़ी देर के बाद ये डाटा आपके सामने शो होगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे सामने जो डिटेल है वो खुल के आ गई है। तो यहाँ पे आपको जल्दबाजी नहीं करनी है, थोड़ी देर के बाद आपको डाटा शो होगा। तो उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यदि आप अपनी एक्नॉलेजमेंट नंबर जो है वो डाउनलोड करना चाहते हैं, ऊपर की तरफ यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। उसके साथ व्यू करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, एक्नॉलेजमेंट नंबर यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद यदि सर्टिफिकेट डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपका जो सर्टिफिकेट नंबर है वो दिया गया है। तो चलिए हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे सामने डाउनलोड करने की जगह जो है वो हमसे पूछी जा रही है। तो हम इसको जहाँ पे डाउनलोड करना चाहते हैं, यदि आप फ़ोन से इसको डाउनलोड कर रहे हैं तो फ़ोन में कहाँ सेव करना है ये हमसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे हम कंप्यूटर में कर रहे हैं तो हमसे जगह ये पूछेगा, तो हम इसको सेव कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास ये सेव हो चुकी है। हम इसको ओपन करेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो प्रमाण पत्र है वो बन चुका है और यहाँ से हमारे पास डाउनलोड भी साथ के साथ हो चुका है। तो यदि आप अप्लाई करते हैं इस प्रकार से आप इसको साथ के साथ डाउनलोड कर पाएंगे और इस प्रकार से आप इसको प्रिंट कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ लगातार पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें। तो धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं एक न्यू वीडियो नई जानकारी में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।